बहुत अच्छा किया है। सरकारी दलाली करने वाले, मक्कारी करने वाले चैनलों को अगर Bycott कर दें तो देश सुधर जाएगा।
लेकिन कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो चरण वंदना करने में लगे हैं, जो प्रीपेड होते हैं।
तो कि आपका क्या कहना है कि सही है या गलत?
No comment.
कुछ तो कमेंट हुई, कुछ राय होगी आपकी।
Ma'am no comment.
इस समय लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां तैयारियां कर रही हैं, लेकिन विपक्षी गठबंधन इस समय चर्चाओं में बना हुआ है, क्योंकि विपक्षी गठबंधन लगातार कोई ना कोई नया ऐलान कर रहा है। इसी बीच उसने एक नया ऐलान किया। वो ऐलान था कि उस विपक्षी गठबंधन ने 14 एंकर्स का Bycott किया है। उन 14 एंकर्स को Bycott करते हुए कहा गया कि इन जो 10 चैनल के 14 एंकर्स हैं उनके शो में विपक्षी गठबंधन का एक भी नेता हिस्सा लेने नहीं पहुंचेगा। आइए हम आज पहुंच चुके हैं लखनऊ के शर्मा चाय के पास। आइए जानते हैं जनता की इस पर क्या कुछ राय है। 14 एंकर्स को विपक्षी गठबंधन की तरफ से Bycott किया गया है, आपकी क्या राय है?
बहुत अच्छा किया है। सरकारी दलाली करने वाले, मक्कारी करने वाले चैनलों को अगर Bycott कर दें तो देश सुधर जाएगा। और जनता भी जो सही मैसेज है जो देना चाहते हैं विपक्षी दल कि सरकार क्या लूट खसोट कर रही है, भ्रष्टाचार कर रही है, वो मैसेज जनता तक पहुंचेगा अगर आप लोग दिखाएंगे तब।
हम लोग तो दिखाएंगे, लेकिन अगर बात करी जाए विपक्षी गठबंधन जिस तरीके से 14 एंकर्स का Bycott कर रहा है, ये इसी चुनाव से पहले क्यों किया गया? इससे पहले भी तो Bycott किया जा सकता था। और ये कैसे कह सकते हैं आप कि वो एक ही तरफा दिखाते हैं, क्योंकि जो पत्रकार है वो तो दो तरफा चीजें दिखाता है।
नहीं नहीं, वो केवल सत्ता दलाली करते हैं। मणिपुर की घटना को उन्होंने ठीक तरह नहीं दिखा जिस तरह दिखाना चाहिए देश में। भ्रष्टाचार, लूट खसोट मची है, बेरोजगारी के मुद्दे कुछ दिखाते नहीं वो लोग, केवल धर्म सांप्रदायिकता के बारे में दिखाते हैं। जहाँ Modi सरकार बन जाती है भाजपा की, वहाँ Modi की जादू चलता है, और जहाँ नहीं चल बन पाती है सरकार वहाँ बताते हैं कि वहाँ के जो स्थानीय नेता था उसकी जिम्मेदारी है। तो कहीं ना कहीं लोग दलाली पूरे मक्कारी एकदम हावी रहते हैं। इसलिए हमेशा करते आए हैं।
ऐसा कब किया?
कर्नाटक में चुनाव हारे तो वहाँ के जो स्थानीय नेता था उसकी जिम्मेदारी हो गई, राजस्थान में हारे तो वहाँ स्थानीय नेता की जिम्मेदारी हो गई, हिमाचल में हारे तो वहाँ स्थानीय नेता की जिम्मेदारी हो गई, और जहाँ सरकार बन जाती है वहाँ Modi मैजिक दिखाते हैं। अड़तीस दलों के साथ गठबंधन है भाजपा का और Modi अकेला है, और विपक्ष का जो इंडिया गठबंधन है छब्बीस दलों के साथ है। उसको बताते हैं विपक्ष इकट्ठा हो रहा है। अरे भाई अड़तीस दल आप हो, आप ज़्यादा हो, संख्या आपकी ज़्यादा है ना, तो आप ज़्यादा लोग मिलाए हैं। आप महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार बना लीजिए तब महबूबा मुफ्ती ठीक हैं, आप नीतीश कुमार के साथ सरकार बने तो वो ठीक हैं, आप अजीत पवार के ले लीजिए साथ तो ठीक है, और आपके साथ नहीं जो बेईमान है, चोर है। तो मतलब ये कहीं ना कहीं मानसिकता दर्शाती है कि ये लोग केवल डरे हुए हैं और जनता इनको नकारने के पूरे मूड में है। लेकिन जो ये बड़े चैनल थे और इसके कुछ तमाम दलाल पत्रकार, ये लोग सही तरीके से दिखाते नहीं थे, मतलब जो वास्तविकता थी देश की।
तो इनके Bycott करने से क्या लगता है कि दिखाएंगे अब?
और बिल्कुल उनको कोई सुनेगा नहीं। जब जब गठबंधन के लोग, इंडिया गठबंधन के लोग जाएंगे नहीं, सुनेगा कौन उनको?
तो आपका कहने का मतलब है कि पत्रकार जो है वो सच्चाई नहीं दिखा रहा है टीवी पर।
आ रहे हैं, बहुत सारे चैनल हैं, आप देख लीजिए, कहीं कुछ कोई दिखा रहा है। मणिपुर की घटना देख लीजिए, वहाँ कोई नहीं कुछ दिखाया।
बेरोजगारी का मुद्दा है, इतनी महँगाई है, कहीं कुछ दिख रहा।
बेरोजगारी पर तो आए दिन चर्चाएं होती हैं टीवी डिबेट्स में।
कोई बोलने वाला नहीं है, कोई पत्रकार, हम तो टीवी देखते हैं, कोई कोई पत्रकार बोलने वाला नहीं है महँगाई बेरोजगारी पे।
बीजेपी तो कह रही है कि विपक्ष डर गया है, इस वजह से इन तरीके से Bycott किया जा रहा है अब एंकर्स का और टीवी चैनल्स का।
जी ट्वेंटी आ रहा, क्या आ रहा है, आज तक कोई कारखाना कोई कुछ दिखा हो तो बताइए। इससे पहले भी कई बार हुआ है जी ट्वेंटी, हर चीज़ हुआ है।
आपकी क्या राय है इस वक्त की चौदह एंकर्स को जो Bycott किया गया विपक्षी गठबंधन की तरफ से, बीजेपी कह रही है कि विपक्ष डर गया है, इस वजह से ये Bycott किया जा रहा है।
देखिए, लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, मैं सभी पत्रकारों का सम्मान करता हूँ, लेकिन कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो चरण वंदना करने में लगे हैं, जो प्रीपेड होते हैं, जिनका काम होता है जो सरकार को सही लगे, जो बादशाह को सही लगे, वही खबर दिखाना चाहते हैं। क्या इस देश में जब g20 summit हुआ और उसी तरफ एक तरफ देश के जवान शहीद हुए हैं, इस पर किसी जो Bycott हुए हैं, किसी ने कोई कार्यक्रम चलाया कि देश में जवान शहीद हुआ है और Modi जी जो है हर्षोल्लास से खुशियां मना रहे हैं, खुद ही पुष्प वर्षा करवा रहे हैं। महिमा मंडल करने वाले ऐसे लोगों को बहुत पहले Bycott कर
Bycott एंकर्स तो ये कह रहे हैं कि विपक्ष के चरण बंद नहीं बने, इसी वजह से उन्होंने इस तरीके से Bycott किया है।
नहीं, एक एक समय ऐसे भी था देश में कि रवीश कुमार को Bycott किया गया था, तो इन लोगों ने Bycott किया था, तो, तो अब तब इनसे तो कोई पूछने नहीं आया भैया क्यों Bycott. और देश में ऐसे भी कई पत्रकार हैं जिन्होंने कई बार हर आप दिखा देखेंगे, एक रेशियो निकालेंगे तो हर साल कम से कम 10 से 20 पत्रकार जो है जेल जाते हैं जो सच दिखाने की बात करते हैं। और ऐसे भी पत्रकार हैं जिनको चैनल से निकाल दिया जाता है, उनकी विदाई कर दी जाती है, तो उन पर भी चर्चा होनी चाहिए। आज इन लोगों को बैन किया गया है, मैं समझता हूँ 60 से 70% जनता उनके इस बैन से बहुत खुश है कि ऐसे दलाल पत्रकारों को आवाज़ अब जनता को सुनने को नहीं मिलेगी।
तो जनता कह रही है कि दलाल पत्रकार हैं और बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें कह रही है और कह रही है कि विपक्षी गठबंधन जो है उसने ये Bycott करके सही किया है। आपकी क्या राय है जो चौदह एंकर्स को Bycott किया है विपक्षी गठबंधन पे, आपकी उसकी क्या राय है, क्या वो सही है या नहीं?
मेरा मानना है कि ये इंडिया की तरफ से बहुत अच्छी पहल है, जिन्होंने godi media का बहिष्कार किया है एक तरीके से।
जिस वक्त विपक्षी गठबंधन ने बहिष्कार किया उसी के बाद कुछ ही घंटे बाद आज तक के एक डिबेट शो में एक एंकर के साथ सपा का एक नेता, एक प्रवक्ता जो था वो डिबेट कर रहा था, तो ये किस तरीके का Bycott?
नहीं, ये Bycott एक तरीके से पूरी इंडिया की टीम है, ऑल ओवर इंडिया में, तो उन्होंने Bycott किया। तो एक एक किसी पार्टी के गठबंधन के तरीके से करने के
दल मिले हैं 28 दल, जिसमें एक सपा भी है, लेकिन उसके बाद वहां पर जाके डिबेट कर रही है, वो भी कुछ घंटों बाद, चंद घंटों बाद उसी जिस तरीके से इंडिया गठबंधन ने Bycott किया और Bycott के चंद घंटे बाद ही वो वहां पर डिबेट का हिस्सा बन रहे हैं, तो क्या विपक्षी गठबंधन ही एक साथ नहीं है, एक साथ समर्थन नहीं कर रहा है, तो किस तरीके का ये Bycott?
नहीं, मेरा मानना है कि पूरी तरीके से समर्थन है बीजेपी का, और जीत इस बार जो है मेरा कांग्रेस की होगी ऑल ओवर।
कांग्रेस की होगी। तो लोग कह रहे हैं कांग्रेस की जीत होगी। आपका क्या कहना है कि सही है या गलत?
No comment.
कुछ तो कमेंट हुई, कुछ राय होगी आपकी।
Ma'am, no comments.
Ma'am, BJP का मुद्दा ही है, मुद्दे से भटक रही है, ना उन्होंने रोज़गार दिया है, ना ही उन्होंने किसानों की बात सुनी, ना ही उन्होंने गरीबों को सुना, ना ही उन्होंने किसानों के हित में कुछ कार्य किया। और बात रही नौजवानों के हित के लिए, ना उन्होंने कोई आज की डेट में किसी भी रिक्रूटमेंट के लिए उन्होंने कोई पहल नहीं करी। तो मैम बीजेपी का ज़रूर मुझे
बीजेपी तो कह रही है कि हमने देश में दिन बदल दिए हैं, अच्छे दिन लाए हैं।
नहीं मैम, मुझे तो नहीं लगता कोई अच्छे दिन लाए हैं। मैं
बीजेपी का कहना है कि इस बार जो है एंकर्स को Bycott किया गया है क्योंकि इस बार उनकी बात नहीं सुनी जा रही है, या फिर जो उनके कहने पर, विपक्षी गठबंधन के कहने पर एंकर्स नहीं चल रहे, या उनसे मुश्किल सवाल पूछे जा रहे हैं, इस वजह से Bycott किया गया। क्या सवालों से विपक्ष डर गया है?
मैम मुझे आप एक बात बताइए, Modi जी की सरकार है तो Modi जी ने कितने उन प्रेस कॉन्फ्रेंस की है? आप मुझे इस बात का जवाब दीजिए। आप आप एक खुद पत्रकार हैं, अगर आपको लगता है अगर Modi जी बीजेपी के इतने बड़े नेता हैं, उन्होंने g20 summit भी किया, उन्होंने वहाँ पे बाइडेन साहब जी आए हैं और इंडिया में g20 summit करके गए, फिर उन्होंने वियतनाम जाके फिर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में Modi जी को जो है
आज देश के प्रधानमंत्री और देश को लोग पहचान रहे हैं पूरे विश्व में, तो ये लगता नहीं कि बीजेपी ने कुछ बदलाव तो लाया है?
नहीं, बदलाव तो देखिए किसी भी सरकार हो, अगर वर्ल्ड इकोनॉमी की बात की जाए तो बदलाव तो ज़रूर लाए हैं, लेकिन एक तरीके से निचले स्तर पे उन्होंने कार्य नहीं किया है। उन्होंने काम किया है तो अडानी अंबानी के लिए काम किया है।
ये आप खुलकर कह रहे हैं कि अडानी और उस पर, लेकिन अगर बीजेपी की बात करें, बीजेपी कह रही है कि विपक्ष सवालों से डर गया है, इस वजह से Bycott कर रहा है, बाकी और कोई राय नहीं।
मैम, सवालों से तो कोई नहीं डर रहा है, सवालों से तो खैर प्रधानमंत्री Modi जी खुद डर रहे हैं, ये मेरा व्यक्तिगत तरीके से भी मानना है। और क्योंकि उन्होंने आज तक की कोई
कौन से सवालों से Modi जी डर रहे हैं?
Modi जी मेन सवाल देखिए, रोजगार से डर रहे हैं, किसानों के मुद्दे से डर रहे हैं, और उनके जो निचले स्तर के, के जो कार्य हैं वो उनके सवालों से डर रहे हैं।
तो लोगों का कहना है कि विपक्ष जो है, जिसने उसने ये कदम उठाया है एंकर्स को Bycott करके, वो बिल्कुल सही कदम है, क्योंकि जो एंकर्स हैं वो सिर्फ एक ही पक्ष रखते हैं, बाकी पक्ष नहीं रखते हैं। लोग हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। सर, 14 एंकर्स को जो है Bycott किया गया है।
बिल्कुल, चौदह एंकर्स को Bycott किया गया है, उसको लेकर लोग बोलना भी अब नहीं चाह रहे हैं। बात अगर करी जाए जिस तरीके से लोग बचते नजर आ रहे हैं, हमारे साथ एक लोग और मौजूद है, आइए उनसे भी चल के जान लेते हैं कि आखिर उनका क्या कहना है। चौदह एंकर्स को Bycott किया गया है विपक्ष की तरफ से, आपका क्या कहना है, सही है या गलत?
मैम अगर हम सही मुद्दों में बात करेंगे, सही राह में चले, सही हमारे आ, क्या कहते हैं और आपका डायरेक्शन होगा तो कभी कुछ ऐसा नहीं होगा। कुछ ना कुछ ऐसी आ, मैं ज़्यादा इसके बारे में लिटरली बोल दूँ, मैं लास्ट टाइम इस चीज़ को लेकर अपडेट हूँ भी नहीं मैं, तो कहीं ना कुछ ना कुछ ऐसा कुछ हो रहा होगा जिसका Bycott किया होगा मैम।
विपक्ष ने ये Bycott किया है। बीजेपी का साफ तौर पे कहना है कि एक तो बीजेपी से डरकर पूरे देश की जो दल हैं वो एक साथ आए बीजेपी को सत्ता से उखाड़ फेंकने के लिए, साथ ही साथ अब बीजेपी, बीजेपी के सवालों से और साथ ही साथ एंकर्स के सवालों से अब विपक्ष डर रहा है, इस वजह से ये Bycott किया गया।
मैम बात वही इंडिया और भारत वाला मुद्दा आ गया ना, फिर से वहाँ पर आ गया, तो अब सब इकट्ठा है तो मैम कोई दिक्कत नहीं। अब इकट्ठा रहने से क्या होगा, जो हम तो मुद्दों में बात करेंगे, हमें लगता है हमारे मुद्दे अच्छे, हमारा झुकाव उधर ही रहेगा।
तो लोगों का कहना है कि जिधर मुद्दे अच्छे उधर मुद्दों पे बात नहीं होती है, बाकी और मुद्दों पर बात की जाती है। तो लोग यहाँ डर रहे हैं, बच रहे हैं बातों से, सवालों से। यूं तो सभी लोग कहते रहते हैं कि एंकर्स सवाल करते हैं इस वजह से या फिर और किसी वजह से विपक्षी गठबंधन डर गया है, लेकिन अभी मुद्दा जो गरमाया हुआ है वो चर्चा का विषय बना हुआ है। चर्चा का विषय यही है कि एंकर्स को, चौदह एंकर्स को विपक्षी गठबंधन ने Bycott किया है। विपक्ष एक तरफ, बीजेपी पार्टी एक तरफ कह रही है कि सवालों से डर कर विपक्षी गठबंधन ने ऐसा किया है, वहीं अगर देखा जाए तो विपक्षी गठबंधन के कुछ घंटों बाद ही जिस तरीके से उसने ऐलान किया Bycott का, उसके कुछ घंटों बाद ही सपा के एक नेता जो है एक डिबेट का हिस्सा बनते भी नजर आए। अब देखने वाली बात यह होगी कि इस Bycott को लेकर ऐलान कर दिया गया है, अब आगे विपक्षी गठबंधन क्या रणनीति बनाता है बीजेपी के खिलाफ। वीडियो जर्नलिस्ट हरिराम के साथ मैं रागनी सिंह, AajKiKhabar लखनऊ।